nitish kumar, Lalu Prasad Yadav ने लगातार संघ के विचारों का विरोध किया है, लेकिन nitish kumar, तेजस्वी यादव कल संघ के एक विचारक की जयंती के अवसर पर श्रद्धांजलि देने के लिए चले जाते हैं और उसके बाद कयासों का बाजार भी गर्म हो जाता है। हमारे साथ माले के विधायक हैं Arun Singh ji, उनसे जान लेते हैं। सर, किस तरह से देखते हैं कल जिस तरह से nitish kumar चले गए, किस तरह से देखते हैं?
देखिए, उनको तो माने राजकीय समारोह के रूप में लोग मनाते हैं, तो जब राजकीय समारोह मनाते हैं तो एक प्रोटोकॉल भी है, नहीं सैद्धांतिक विचारधारात्मक कोई भी लगाव ना भी हो तो प्रोटोकॉल के पालन करना है। तो उससे मैं समझता हूँ कि इतना ही थोड़ा सा बात है। और इसका जो कैश लगाए जा रहे हैं तो उसका कोई आधार हम अभी देख नहीं रहे हैं, क्योंकि nitish kumar कोई साधारण पॉलिटिशियन है नहीं, वो मजे हुए पॉलिटिक्स के मजे हुए खिलाड़ी हैं और उनके सामने बहुत अंकगणित साफ साफ है कि आज के डेट में देश की पॉलिटिक्स क्या कर रही है। तो आज देश में मोदी जी का हर जगह उनके गिरावट शुरू है, देश के स्तर पर भी गिरावट शुरू है, दुनिया के स्तर पर भी उनकी गिरावट शुरू हो गई है। इसलिए मैं नहीं समझता कि nitish kumar डूबते हुए नाव पर कभी सवारी करने वाले हैं।
क्या लगता है कि आरएसएस के विचारक थे, वहाँ चले गए, क्या आप लोगों के कोई विचारक है, क्या उनके कार्यक्रम में nitish kumar जाते हैं?
अब देखिए, हम लोग तो कम्युनिस्ट पार्टी हैं और कम्युनिस्ट पार्टी की राजनीति जो है, अभी कोई राजकीय समारोह किसी नेता का हमारा हो तो उनको जाना बाध्यता है, चाहे उनकी पार्टी के किसी लीडर को जाना बाध्यता है जब सरकार में रहेंगे तो। लेकिन हमारे कोई किसी भी नेता को राजकीय समारोह तो मनाया नहीं जाता है। अगर ऐसे बहुत सारे उनके नेता हमारी पार्टी के बहुत सारे नेताओं के श्रद्धांजलि सभा में पहुँचे हैं। अभी हाल में ही हमारे पार्टी के वरिष्ठ नेता राजा राम जी के शहादत दिवस था, शोक संवेदना व्यक्त करना था, तो उनके पार्टी के लोग गए थे, हमारे पार्टी के विजय चौधरी उनके वरिष्ठ नेता गए थे। तो ऐसा नहीं है, जाते हैं लोग, अब तो गठबंधन है, जाना है। हम भी उनके किसी आदर्श वाले नेता हैं, उनके जयंती में जा सकते हैं।
लेकिन ये nitish kumar या तेजस्वी यादव को लगातार सुना गया कि आरएसएस की कोई भूमिका नहीं है स्वतंत्रता आंदोलन में, और उनके विचारधारा को लेकर के कई सवाल भी उठाए।
आप तो ये जानते हैं कि nitish kumar और बीजेपी 17 साल तक बिहार में राज्य की, दोनों की सरकार चली।
दोनों की सरकार चली तो उसमें bjp की भी बातें मानी गई। तो उसी तरह से इनके स्वर इनका जो जयंती मनाया गया तो ये लोग राजकीय समारोह घोषित कर दिए। तो घोषित कर दिए तब तो हटाएंगे नहीं, अपने कलम से किए हैं, अपने कलम से हटाएंगे नहीं, तो उनको जाना मजबूरी है, इसलिए गए। हम नहीं समझते हैं कि जो लोग इसका इधर उधर कयास लगा रहे हैं वो कहीं से भी माने पॉलिटिकल धरातल पर कोई उसका अस्तित्व है।
एक चीज़ और जानना चाहेंगे सर, पशुपति कुमार पारस केंद्रीय मंत्री हैं, उन्होंने साफ तौर पर कहा कि समय बलवान होता है और nitish kumar इधर आते हैं तो स्वागत करेंगे, आप लोग देखते जाइए।
अच्छा, पशुपति पारस से तो हम विधायक थे तो विधायक थे, और बीच में सांसद भी बने और आज केंद्रीय मंत्री भी हैं। उनकी जो प्रतिष्ठा है उस पर हम कोई सवाल नहीं उठाते हैं, लेकिन मैं नहीं समझता कि पॉलिटिक्स में पशुपति पारस कोई आइडियोलॉग है, उनके पास कोई सैद्धांतिक बात नहीं है। वो रामविलास जी के भाई हैं और भाई के नाते वो चाहे विधायक बन जाए, चाहे वो आज सांसद बन जाए, फिर मंत्री बन जाए, उनका क्रेडिट यही है। और जो भी बात बोलते हैं मैं नहीं उसका माने निकलता हूँ, कोई गंभीरता से लेता हूँ। उनका कहने का कोई भी राजनीति में रोज साधारण सा एक कार्यकर्ता हो, विधायक एमपी तो छोड़ दीजिए, एक कार्यकर्ता हो, वो भी आज देश के राजनीतिक परिस्थिति का विश्लेषण करेगा तो ये नहीं कह सकता कि nitish kumar एनडीए गठबंधन में अब हाल फिलहाल जाने वाले हैं। हम भविष्यवाणी तो नहीं कर सकते हैं कि वो क्या करेंगे नहीं करेंगे, लेकिन हाल फिलहाल तो कोई चीज़ दिखाई 24 तक तो कोई बात नहीं हम देख पा रहे हैं।
बाद में क्या होगा?
अब तो कहते राजनीति में कोई अस्थाई नहीं चीज़ नहीं होती है। अब बाद हम गठबंधन में क्या होगा बाद में तो ये भी नहीं कह सकते हैं, लेकिन आज ज़रूरत है पॉलिटिक्स का, और पॉलिटिक्स की ज़रूरत के अनुसार हमने देश की राजनीति करने के लिए जो पार्टी बनाई है, जनता की हिफाजत के लिए जो पार्टी बनाई, आज हमारी पार्टी की ज़रूरत है कि इस गठबंधन में रहकर भाजपा जैसे जो सांप्रदायिक फांसीवादी ताकतें हैं, जो संविधान और देश को बर्बाद करने वाली ताकत है, उसको रोकना जरूरी है। ये हमारे लिए ज़रूरत है, नहीं तो आने वाली पीढ़ी ये ज़रूर हमसे पूछेगी कि जब देश बिक रहा था, संविधान ख़त्म हो रही थी, तो हमारी बाप दादे क्या कह रहे थे।
Arun Singh थे विधायक और इन्होंने साफ तौर पर कहा कि फिलहाल जो वर्तमान परिस्थितियां हैं उसमें nitish kumar कहीं नहीं जाने वाले हैं और ये जो अटकलें लगाई जा रही हैं वो बिल्कुल ही गलत है। कैमरा पर्सन श्याम के साथ आशुतोष चंद्र, kashish news, Patna.